तो गाइस elvish yadav को जेल में चौदह दिन के लिए रखा गया है और उसी के बाद आज पहली बार उनके माता पिता भी इंटरव्यू देने आए हैं और वो ही इंटरव्यू में काफी ज्यादा वो रो रहे हैं और इसी चीज के लिए बता रहे हैं कि मेरे बेटे को केवल फंसाया गया है और कुछ भी नहीं किया गया, क्योंकि इसी चीज के लिए वो काफी ज्यादा दुखी है और उसने ऐसा कुछ काम ही नहीं किया, फिर भी उसे फंसा दिया गया है। और इसी चीज को लेकर काफी ज्यादा रो रहे हैं elvish yadav के मम्मी पापा और कह रहे हैं कि वो सुख नहीं पाएगा कभी भी जिसने ये सब किया है, क्योंकि elvish yadav को केवल फंसाया जा रहा है। बिग बॉस तो हर कोई जीता है, लेकिन इसको जीतने के बाद इतनी सारी चीजें सामने आई है जिसका कोई हद नहीं है और आए दिन कुछ ना कुछ होता ही रहता है elvish yadav के साथ। ये इनका कहना है इनके माँ बापों का। तो आप क्या सोचते हैं मुझे comment करके जरूर बताएं।
चौदह दिन के रिमांड के लिए elvish भाई अरेस्ट हो चुके हैं। मेरे मैं
वहीं गाइज elvish yadav के सपोर्ट में काफ़ी सारे YouTubers, काफ़ी सारे इन्फ्लुएंसर आ रहे हैं और वहीं पर Anurag Dobhal जो यूके जीरो सेवन राइडर है वो भी उनके सपोर्ट में आया और उन्होंने अपने व्लॉग में क्या कहा है उनके लिए मैं आपको छोटा सा क्लिप दिखा देता हूँ।
elvish भाई का कल एक न्यूज़ सर्कुलेट हो रहा था दिन तक कि elvish भाई हैज़ बीन अरेस्टेड। मेरे को लगा ऐसी इंटरनेट पे होक्स चल रहा है, बट फिर जब तक शाम को देखा तो ऑफिशियल न्यूज़ चैनल्स ने एंड बहुत सारे लोगों ने डाल दिया था कि भाई चौदह दिन के रिमांड के लिए elvish भाई अरेस्ट हो चुके हैं। मेरे मैं कभी भी ना इंटरनेट पे से बिलीव नहीं करता कि क्या चल रहा है इंटरनेट पे, बट then फिर मेरी सब लोगों से बात हुई, कटारिया भाई से मेरी बात हुई। देखो अभी के लिए ना चीज़ें I know मुश्किल वक्त चल रहा है elvish भाई के लिए, बट मेरी बात हुई थी उनसे, देखते हैं क्या कर सकते हैं। मैं भी दिन में भी बात करूंगा, जैसे ही घर लैंड करूंगा। पर एक चीज़ बोलना चाहूँगा, अभी तक ये सारे एक्विजिशंस लगे गाइज, एंड बस मैं ये चाहूँगा कि अपने भाई के लिए कि जितनी भी चीज़ों में वो फंसा हुआ है ना, सब चीज़ों से वो क्लियर हो जाए एंड जल्दी जल्दी ये सारी चीज़ें ओवर हो जाएं भाई के लिए। I believe in India का कॉन्स्टिट्यूशन, अगर elvish भाई की कोई गलती नहीं है तो फिर he should be clear enough, और मे बी अगर कुछ गलती होगी तो फिर you know I still respect our Indian constitution.